हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम इंग्लिश का थर्टी फोर चैप्टर करेंगे, जिसका नाम है at the bottom of the ocean. ये हम करेंगे, ये मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा हिंदी में, और इस वीडियो के आखिरी में मैं आपको इससे क्वेश्चन भी दूँगा। इसके लिए वीडियो आप आखिरी तक ज़रूर देखना। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिया, अगर आप नहीं देखे तो देख लो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में मैंने एक लिंक दिया है, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको तीसरी क्लास के सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे। ओके, चलो अभी स्टार्ट करते हैं, देखते क्या है। यहाँ पे देखो क्या, at the bottom of the ocean. At मतलब बच्चों आप बोल सकते हो पर, बॉटम मतलब बच्चों नीचे, ओशन मतलब समुद्र, मतलब कि बच्चों समुद्र के निचले हिस्से पर क्या है वो अभी हम देखते हैं बच्चों, जानते हैं क्या दिया हुआ है। What is there under the sea. There मतलब बच्चों आप बोल सकते हो वहाँ, व्हाट मतलब बच्चों क्या, अंडर मतलब नीचे, सी मतलब समुद्र, मतलब बच्चों समुद्र के नीचे क्या है, चलो जानते हैं क्या है बच्चों। यहाँ पे देखो क्या है, the sea is very deep. Sea मतलब बच्चों समुद्र, वेरी मतलब बच्चों बहुत, डीप मतलब गहरी, मतलब बच्चों समुद्र बहुत ही ज़्यादा गहरी है, ये हमें पता है बच्चों, समुद्र बहुत ही ज़्यादा गहरी है। There are many plants and animals in the sea. Many मतलब बच्चों बहुत, बहुत सारे प्लांट्स मतलब बच्चों पेड़, एनिमल मतलब बच्चों जानवर, सी मतलब समुद्र। क्या बोला है कि समुद्र के अंदर बहुत ही बहुत सारे पेड़ है, बहुत सारे जानवर है। देखो बच्चों जैसे हम पिक्चर में देख सकते हैं, देखो यहाँ पे कितने अलग अलग जानवर है। यहाँ पे देखो पेड़ भी है, ये देखो यहाँ पे पेड़ है, और यहाँ पे भी देखो आप देख सकते हो पेड़ है छोटे छोटे, ये सब पेड़ और जानवर समुद्र के अंदर है। आगे क्या है देखो, some of them are very small, we can not see them with our eyes. Some मतलब बच्चों कुछ, स्मॉल मतलब छोटे, वी मतलब बच्चों हम, हम लोग, सी मतलब देखना, आईज मतलब आँख, और मतलब बच्चों हमारे। यहाँ पे क्या बोला है कि ये जो जानवर और जानवर और पेड़ है, ये कुछ इनमें से कुछ बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं और इनको हम अपनी आँखों से नहीं देख सकते हैं। There are fishes, turtles and many strange and beautiful animals in the sea. Fishes मतलब बच्चों मछली, मेनी मतलब बच्चों बहुत सारे, स्ट्रेंज मतलब स्ट्रेंज मतलब बच्चों अजीब, ब्यूटीफुल मतलब सुंदर, एनिमल मतलब जानवर, सी मतलब समुद्र। क्या बोला है कि यहाँ पे बहुत सारे बहुत सारे जो मछली है, टर्टल्स है और बहुत सारे अजीब और खूबसूरत जानवर है समुद्र में। देखो जो हम देख सकते हैं, देखो यहाँ पे ये टर्टल है, देखो यहाँ पे ये मछली दी हुई है, और देखो यहाँ पे कितने खूबसूरत खूबसूरत ये देखो ये सब मछलियाँ हैं, यही सब हमें बताया है। ओके, आगे देखो क्या है, the largest of all animals is the blue whale, it lives in the sea. Largest मतलब बच्चों आप बोल सकते हो सबसे बड़े, जो बहुत बड़े रहते हैं, एनिमल मतलब जानवर, लिव मतलब जो रहना, सी मतलब समुद्र। अभी क्या बोला है कि इनमें से सबसे बड़ा जानवर जो है समुद्र में वो है ब्लू व्हेल, जो समुद्र में रहती है। देखो ये है ब्लू व्हेल, ये समुद्र की सबसे बड़ी जा, जानवर है, ठीक है। और ये समुद्र और ज़मीन दोनों पे अगर आप देखोगे सबसे बड़ी जानवर ब्लू व्हेल है, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी आपको क्या दिया हुआ है, there are many different types of plants in the sea. Different मतलब बच्चों आप बोल सकते हो अलग अलग, मेनी मतलब बच्चों बहुत सारे, टाइप्स मतलब बच्चों आप बोल सकते हो तरह, प्लांट्स मतलब बच्चों पेड़, सम, सी मतलब समुद्र। मतलब बच्चों क्या बोला है कि यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग टाइप्स के अलग अलग तरह के पेड़ है समुद्र में। In some places there are so many that it is like an under water forest. Places मतलब जो जगह, मेनी मतलब बच्चों बहुत सारे, अंडर वाटर मतलब बच्चों पानी के नीचे, फॉरेस्ट मतलब जंगल। क्या बोला है कि कहीं कहीं इतने ज़्यादा ये पेड़ रहते हैं कि ऐसा लगता है कि ये समुद्र के नीचे एक जंगल है। देखो बच्चों यहाँ पे हम देख सकते हैं कितने सारे पेड़ हैं, ऐसे लग रहा है जंगल जैसा, वही यहाँ पे बोला है। ओके, आगे देखते हैं क्या है अभी। यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, a very big sea is called an ocean. Big मतलब बच्चों बड़े, सी मतलब समुद्र, ओशन मतलब भी बच्चों आप बोल सकते हो समुद्र, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला है कि एक बहुत बड़ी जो, बहुत बड़ी जो सी रहती है उसको हम, जो समुद्र रहती है उसको हम ओशन बोलते हैं, ठीक है, जो बहुत बड़ी रहती है। आगे देखो क्या है, if you go deep down in the ocean there are is no sunlight. Go मतलब बच्चों जाना, डीप मतलब बच्चों गहरा, डाउन मतलब नीचे, ओशन मतलब बच्चों समुद्र, सनलाइट मतलब बच्चों सूरज की रोशनी, सूरज की जो किरणें रहती है वो। क्या बोला है कि अगर हम ओशन में एकदम नीचे गहराई में जाएँगे तो वहाँ पे सूरज की रोशनी भी नहीं पहुँचती है। It is dark and quiet. Dark मतलब बच्चों अंधेरा, क्वाइट मतलब शांत। क्या बोला है वहाँ पे अंधेरा और शांत, एकदम शांति रहती है। देखो यहाँ पे हमें दिखाया है पिक्चर में, देखो सूरज की रोशनी यहाँ तक पहुँच रही है, उसके नीचे देखो अंधेरा है एकदम। ओके, आगे देखो क्या है, the bottom of the ocean is known as ocean floor. Bottom मतलब बच्चों अब बच्चों नीचे का हिस्सा, ओशन मतलब समुद्र, नॉन मतलब जो जानना, यहाँ पे क्या बोला है कि जो नीचे का हिस्सा है समुद्र का उसको हम ओशन फ्लोर बोलते हैं। देखो ये हिस्से को। Okay, the ocean floor is not flat. Flat मतलब बच्चों चपटा आप बोल सकते हो। ओके, यहाँ पे क्या बोला, जो ओशन फ्लोर है वो चपटा नहीं रहता है। Just as we see mountains and valleys and plains on land, there are mountains and plains and also deep trenches in the ocean floor. Mountain मतलब बच्चों पहाड़, वैली मतलब घाटी, प्लेन मतलब बच्चों आप बोल सकते हो मैदान, लैंड मतलब ज़मीन, माउंटेन मतलब बच्चों पहाड़, प्लेन मतलब मैदान आप बोल सकते हो, डीप मतलब बच्चों आप बोल सकते हो गहरा, ट्रेंचेस मतलब खाई, ओशन फ्लोर मतलब बच्चों जो समुद्र के नीचे का हिस्सा रहता है। अब देखो यहाँ पे क्या बोला है कि जैसे कि हम ज़मीन पर देखते हैं पहाड़, घाटी और मैदान, उसी तरीके से समुद्र के अंदर भी पहाड़, घाटी और मैदान और खाई ये सब रहते हैं। देखो बच्चों हम यहाँ पे फ़ोटो में देख सकते हैं। देखो यहाँ पे पहाड़ है समुद्र के अंदर, यहाँ पे देखो यहाँ पे खाई है, यहाँ पे देखो प्लेन, ये मतलब मैदान जैसा है, ऐसे समुद्र के अंदर भी रहता है। ये देखो पूरी समुद्र है ये, ओके। आगे देखो अभी लास्ट में आपको क्या दिया है, When the top of such mountains rises out of ocean water, it forms an island. When मतलब बच्चों जब, टॉप मतलब बच्चों अब बच्चों चोटी है तो ऊपर का हिस्सा, माउंटेन मतलब पहाड़, राइजेस मतलब बच्चों ऊपर आना है तो बाहर आना, ओशन मतलब समुद्र, फॉर्म मतलब बच्चों बनाना, आइलैंड मतलब टापू। यहाँ पे क्या बोला है कि जब पहाड़ का ऊपरी हिस्सा रहता है वो निकल कर समुद्र के बाहर आता है तो वो एक टापू बनाता है। यहाँ पे हम देख सकते हैं देखो बच्चों ये छोटा हिस्सा बाहर आया है और इससे टापू बन रहा है, okay. You can see these things in the picture below. See मतलब बच्चों देखना, थिंग्स मतलब बच्चों चीज़ें, पिक्चर मतलब तस्वीर, बिलो मतलब नीचे। क्या बोला है कि आप ये सब चीज़ें नीचे यहाँ पे तस्वीर में आप देख सकते हो। यहाँ पे देखो बच्चों हम देख सकते हैं, देखो यहाँ पे ये टापू है, अभी आपको मैंने सब दिखाया था। तो इसी तरीके से बच्चों जैसे ज़मीन पर रहते हैं वैसे ही चीज़ें पहाड़, घाटी और मैदान ऐसे समुद्र के अंदर भी रहती है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये सब, ओके। तो बच्चों यहाँ पे देखो हमारा चैप्टर हो गया कंप्लीट, इसके आगे क्वेश्चन आंसर है।
तो पहला क्या है, say whether the following statements are true और फॉल्स। मतलब बच्चों आपको बताना है ये सब जो स्टेटमेंट यहाँ पे दिया हुआ है, वाक्य है, ये सही है या गलत है वो बताना है आपको, ओके। तो चलो अभी देखते हैं इसमें आपको पहला क्या दिया हुआ है। यहाँ पे देखो आपको इसमें पहला क्या है, the sea is very deep, मतलब बच्चों समुद्र बहुत गहरा है। ये तो बच्चों सही है, तो आपको लिखना है ट्रू, ठीक है, ट्रू मतलब सही। बी है there aren't any plants in the sea, मतलब बच्चों कि सम, जो समुद्र है उसके अंदर कोई भी पेड़ नहीं है, पौधा नहीं है। ये बच्चों गलत है, फॉल्स है, समुद्र के अंदर छोटे पेड़ रहते हैं, ओके। सी आपको the blue whale lives in the sea, मतलब बच्चों जो ब्लू व्हेल है, जो व्हेल मछली है वो समुद्र में रहती है, ये सही है बच्चों, आपको ट्रू लिखना है, ओके। डी आपको the blue whale is the largest, the blue whale is the largest of all animals in the sea, मतलब बच्चों जो ब्लू व्हेल है वो समुद्र में सबसे बड़ी जानवर है। तो बच्चों ये भी आपका ट्रू है, ये सही है, ठीक है, ब्लू व्हेल सबसे बड़ी जानवर है। ई में क्या है आपको देखो, deep down in the ocean there is no sunlight, मतलब बच्चों समुद्र में एकदम गहराई में सूरज की रोशनी नहीं पहुंचती है, नहीं है, तो ये भी सही है बच्चों, ये ट्रू है, ठीक है, वहाँ रोशनी नहीं पहुंचती है सूरज की, ओके। अभी आगे चलो, आगे देखते हैं, अभी आगे आपको क्या दिया हुआ है यहाँ पे।
अभी देखो आपको एफ में क्या दिया, एफ में आपको दिया the ocean floor is flat, तो ये इसका मतलब क्या है बच्चों कि जो समुद्र का जो नीचे का हिस्सा है वो फ्लैट है, वो चपटा है, तो ये फॉल्स है बच्चों, ये गलत है, क्योंकि ओशन का नीचे का जो हिस्सा है वो ऊपर नीचे रहता है, ओके। जी में देखो क्या है, there are no mountains under the ocean water, मतलब बच्चों कि समुद्र के अंदर कोई भी पहाड़ नहीं होते, ये फॉल्स है, गलत है, समुद्र के अंदर पहाड़ होते हैं, ठीक है बच्चों। एच क्या देखो, an island is a mountain top that rises out of ocean water, मतलब बच्चों एक जो आइलैंड जो एक टापू होता है वो एक पहाड़ का ऊपर ऊपरी हिस्सा रहता है जो समुद्र से निकलता है, तो ये ट्रू है बच्चों, ये सही है, ठीक है। चलो भी आगे देखते हैं आगे क्या है।
अभी सेकंड में आपको क्या describe the following in one line each, मतलब बच्चों आपको जो भी यहाँ पे दिया है एक लाइन में आपको बताना है उसके बारे में। ओके, पहले क्या एन ओशन, मतलब बच्चों समुद्र, इसके बारे में क्या है, an ocean is very big sea, मतलब बच्चों ओशन क्या होता है, एक बहुत बड़ी समुद्र होती है। ओके, सेकंड है ओशन फ्लोर। ओशन फ्लोर मतलब बच्चों की जो देखते हैं ओशन फ्लोर के बारे में क्या है, the bottom of the ocean is known as ocean floor, मतलब बच्चों कि समुद्र का नीचे का हिस्सा जो रहता है, जो नीचे रहता है उसको हम ओशन फ्लोर बोलते हैं, ठीक है। एंड आइलैंड, आइलैंड क्या होता है बच्चों, an island is a mountain top that rises out of ocean water, मतलब बच्चों कि जो आइलैंड रहता है वो क्या रहता है, वो एक पहाड़ का ऊपरी हिस्सा रहता है जो समुद्र से बाहर निकलता है। ओके, आगे देखते भी आगे आपको क्या दिया हुआ है यहाँ पे देखो, अभी आपको थर्ड में क्या दिया हुआ है, थर्ड में आपको बोला find as many words as possible that can fit the following description, मतलब बच्चों कि आपको यहाँ पे कुछ वर्ड्स uh, दिए हैं, इससे जो भी मैच करते हुए वर्ड्स है जो इसके बारे में बताते हैं वो आपको ढूंढ कर यहाँ पे लिखना है। देखो पहले क्या है, बिग एंड स्मॉल, मतलब बच्चों बड़ा और छोटा। तो देखो इसमें हम क्या लिख सकते हैं, एनिमल्स मतलब जानवर, ये तो छोटे में, माउंटेन्स ये बड़े में आ गए, बॉल्स छोटे में, स्टोन्स छोटे में, ट्रीज बड़े में। तो देखो बच्चों मतलब, मतलब क्या, एनिमल मतलब जानवर, माउंटेन मतलब पहाड़, बॉल मतलब गेंद, स्टोन मतलब पत्थर, ट्री मतलब पेड़। ओके, सेकंड में क्या है, स्ट्रेंज एंड ब्यूटीफुल, मतलब बच्चों अजीब और खूबसूरत। इसमें क्या लिख सकते हैं हम, स्काई मतलब आसमान, फॉरेस्ट मतलब जंगल, क्रिएचर मतलब जीव, बिल्डिंग मतलब इमारत, मॉन्यूमेंट मतलब बच्चों मॉन्यूमेंट क्या होता है, मॉन्यूमेंट मतलब जो पुरानी इमारत रहती है वो, ठीक है। आगे देखो थर्ड क्या है, डार्क एंड क्वाइट, मतलब बच्चों आप बोल सकते हो घना और शांत। तो इसमें क्या लिख सकते हो, फॉरेस्ट मतलब जंगल, केव मतलब गुफा, नाइट मतलब रात। ओके बच्चों आगे देखते हैं, आगे अभी देखो आपको क्या दिया हुआ है, आगे यहाँ पे देखो फोर्थ में आपको है the poem Wash Day is based on imagination and the passage at the bottom of the ocean is based on actual observation. मतलब बच्चों जो वॉश डे जो ये पोएम है ये इमेजिनेशन पे बनी हुई है और ये जो at the bottom of the ocean है ये पैसेज जो है ये ऑब्जर्वेशन पे बना हुआ है। Now say whether the following are based on on imagination और ऑब्जर्वेशन। मतलब बच्चों अब आपको बताना है ये सब जो है ये सब कल्पना पे है जो आपको नीचे दिया हुआ है या सच में ऐसा होता है, ऐसा हम देखते हैं। ओके, पहला क्या देखो, इन अ बिस्किट फैक्ट्री। तो देखो बच्चों इन अ बिस्किट फैक्ट्री ये तो असल में है, मतलब बेस्ड ऑन ऑब्जर्वेशन। फिर सेकंड का द शुगर प्लम ट्री, ये बच्चों ये बेस्ड ऑन इमेजिनेशन, मतलब बच्चों ये काल्पनिक है। ओके आगे देखते हैं, चलो आगे क्या है, यहाँ देखो आगे आपको क्या है, सी में क्या दिया अ वैनिशिंग ट्रिक, मतलब बच्चों गायब होने वाली जो ट्रिक है वो। तो देखो बच्चों ये पेज नंबर थर्टी फोर पे हमने एक्सपेरिमेंट किया है, ये आप करेगा based on imagination, based on observation, मतलब बच्चों ये सच में ऐसा है, ये अगर आप करोगे तो ऐसा सच में होता है। ओके डी आपको अ टीम ऑफ वर्कर्स, मतलब बच्चों टीम ऑफ वर्कर्स मतलब एक टोली काम करने वाली कि बच्चों ये भी हमें देखो ये हमें एक है हमारी बुक में ही एक चैप्टर है। तो बच्चों ये यहाँ पे क्या होता है, कुछ बच्चे लोग आँख मुंह हाथ बनकर नाटक करते हैं। ओके तो ये देखो बेस्ड ऑन इमेजिनेशन, मतलब ये कल्पना है, असली में ऐसा नहीं होता है। ई क्या देखो द ब्रेमेन टाउन म्यूजिशियन, मतलब बच्चों ये तो देखो ये भी हमें एक चैप्टर है ब्रेमेन टाउन म्यूजिशियन, जिसमें डॉगी, डोंकी और आ, क्या नाम, कैट, ये सब मिलके गाना गाते हैं। तो देखो ये भी बच्चों बेस्ड ऑन इमेजिनेशन है, ये कल्पना। असली में तो देखो डोंकी, डॉगी, कैट ये सब गाना तो नहीं गा सकते। ओके, एफ में क्या देखो द नोबल स्टैग मतलब बच्चों महान बारहसिंगा, ये है बेस्ड ऑन इमेजिनेशन, मतलब बच्चों ये भी कल्पना है, असली में नहीं होता है। ओके, आगे देखते हैं, देखो आगे आपको क्या है, यहाँ पे देखो फिफ्थ में आपको दिया हुआ है राइट द अपोजिट वर्ड, मतलब बच्चों इसका उल्टा क्या होगा वो आपको लिखना है। पहला क्या है डीप, मतलब बच्चों घना, इसका आप क्या लिख सकते हो शैलो, मतलब आप बोल सकते हो खोखला, ठीक है। सेकंड है डार्क, मतलब बच्चों आप बोल सकते हो डार्क मतलब बहुत ही ज़्यादा, आप बोल सकते हो अंधेरा, ओके। इसका अपोजिट क्या है ब्राइट, मतलब बच्चों आप बोल सकते हो चमकीला, ठीक है। थर्ड है आपको क्या बिलो, बिलो मतलब बच्चों नीचे, इसका उल्टा हो जाएगा अबो मतलब ऊपर। फोर्थ है आपको स्ट्रेंज मतलब बच्चों अजीब, इसका ऊपर उल्टा हो जाएगा फेमिलियर मतलब बच्चों जाना पहचाना, ऐसे आप बोल सकते हो, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी अगले वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो भी मिले। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.